सुप्रभाद बच्चो आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूं हिंदी भाषा भारती का पाठ ग्यारा कृष्ण और सुदामा कठिन शब्द निर्वहा गुजारा करना द्वारपाल दर्बान निर्धन गरीब ब्रहामण पंडित रिशी भोचक्का हैरान रजाना विश्व कर्मा एक नाम है सिंगहासन राजगर्दी स्वादिष्ट बहुत ही स्वादिष्ट अच्छा जिसका स्वाद अच्छा होता है स संतोशी संतोश करने वाला प्राचीन समय की बात है संदीपन नाम के एक रिशी थे उनके आश्रम में बहुत से बालक शिक्षा प्राप्त करने के लिए आया करते थे रिशी संदीपन के अनेक शिश्यों में से कृष्ण भी एक शिष्ट बालक थे दूसरा शिश्य सुदाम एक निर्धन बालक था दोनों बहुत नेक सुशील और आज्यकारी बालक थे इसलिए रिशी संदीपन उन्हें पसंद करते थे दोनों बहुत घनिष्ट मित्र थे अपनी शिक्षा पूर्ण करने के पश्चात दोनों मित्र एक दूसरे से अलग हो गए गाउं पहुँचने पर सुधामा के सभी मित्रो और रिष्टिदारों ने उन्हें विवा करने की सला दी निर्धन होने के बावजूद सुधामा और उसकी पत्नी सदा प्रसन्नता पूर्वक रहते थे मतलब कृष्ण और सुधामा की मुलाकात कहां पे हुई थी संदीपन निशी के आश्रम में दोनों ही बहुत समस्दार बच्चे थे आग्याकारी थे दोनों बहुत गहरे मित्र थे जब उनकी शिक्षा पूरी हो गई तो सुधामा जी और कृष्ण जी अपने अपने घर लोट गए और सुधामा जी का विवा हो गया उनकी पत्नी और वो दोनों खुशी-खुशी रहने लगे समय के साथ साथ सुधामा का कुटूम भी बढ़ता गया कुटूम यानि उनका परिवार बढ़ता गया और वे दिन प्रते दिन और गरीब होते चले गए सुधामा समय समय पर अपने मित्र कृष्ण का स्मरण करते थे स्मरण मतलब उन्हें याद करते थे अपनी निर्दन अवस्ता को देखकर सुधामा की पत्नी ने उसे अपने मित्र कृष्ण जो द्वारिका के राजा थे से मिलकर कुछ मदद मांगने को कहा सुधामा अपने मित्र के लिए कुछ भेट लेकर जाना चाहते थे भेट यानि उपहार पर उन्हें कुछ नहीं मिला बहुत खोजने पर उन्हें घर के एक कोने से कुछ सूखे चावल मिले जो उन्होंने पोटली में बांध लिये और मित्र से मिलने निकल पड़े अब कृष्ण के राजमहल के भार द्वारिका में सुधामा जी पहुँच गए है पटेपुराने वस्त्रों में अब देखो क्या बात हो रही है द्वारपाल ने पूछा कौन हो तुम क्या तांग जाक कर रहे हो सुधामा ने का भाया श्री कृष्ण यहीं रहते है ना द्वारपाल ने का हाँ क्यों सुधामा मैं बड़ी दूर से उनसे मिलने आया हूँ क्या काम है तुम्हें सुधामा काम तो मुझे कुछ भी नहीं है द्वारपाल बिना काम तुम उनसे नहीं मिल सकते जाओ यहां से चले जाओ, जाओ अपना रास्ता नापो मतलग यहां से चले जाओ, सुधामा, भाई मैं उनका बाल सका हूँ, बड़ी दूर से उनसे मिलने आया हूँ, तो आप बाल, नीचे से उपर तक शंका से देखता है, हैरानी से बड़ी, उनको शंका हो रहे थी, कि ऐस कैसे हो सकता है, गरीब ब्राह्मन, एक राजा का मित्र कैसे हो सकता है, तो बोला ब्राह्मन देवता, आज विजिया जादा चड़ा ली है, क्या विजिया यानि लश्या, यानि आपको, इसको आप कह सकते है, जो भांग होती है, वो भांग जादा पी ली है, कि असुदामा बताऊ अपना तो सुदामा ने बोला मेरा नाम सुदामा है द्वारपाल ने कहा आप यहां विराज ये मैं महाराज को आपके आने की सूचना देता हूँ द्वारपाल से जैसे ही सूचना मिलती है श्री कृष्ण नंगे पाउं दोड़ कर द्वार तक आते हैं सुदामा को ग अगड़कर राजमहल में ले जाते हैं श्रीकृष्ण बताओ भावी तो अच्छी तरह है ना हमारे लिए क्या भीजा है उन्होंने सुधामा ने बोला वह बेचारी गरीब ब्रामनी क्या भेज सकती है बगल में लटकती चावल की पोटली को संकोच से चिपाता है उसने तो म मुझे तुमारे पास भेज दिया है सो चला आया हूँ श्रीकृष्ण यह हूँ नहीं सकता कि भावी मेरे ले कुछ ना भेजें चावल की पोटली खोल कर खाते हुए वा वा भावी जी ने तो कितनी अच्छी चीज भेजी है कितने दिनों के बाद इतने स्वादिष्ट च चावल खाने को मिले अच्छा मित्र आओ अब अंदर चलते हैं अब तुम नहाओ खाओ और अराम करो सेवक सुदामा को भीतर ले जाते हैं कृष्ण वहीं बैठे हैं श्रीकृष्ण मन ही मन विचार करते हुए सुदामा मेरा बच्पन का मित्र मेरा सहपाथी आज उसकी य भावी ने भेजा तो आ गया कितना सीधा कितना संतोशी है यह मेरा बाल सखा अच्छा अरै कोई है द्वारपल ने बोला आग्या दीजे महराज श्रीकृष्ण विश्वकर्मा जी को बुलाओ अभी इसी समय थोड़ी देर में विश्वकर्मा जी आते हैं विश्वकर्मा महराज क्या आग्या है श्रीकृष्ण विश्वकर्मा जी सुदामा मेरे बाल सखा है वे हैं आये हुए हैं उनके घर पहुंचने से पहले ही उनके घर को मेरे महल जैसा बना दीजे विश्वकर्मा जो आग्या महराज श्रीकृष्ण और देखिए सब सामान और विश्व कर्मा ऐसा ही होगा महाराज श्रीकृष्ण द्वारपाल मंत्री को बुला कर लाता है श्रीकृष्ण मंत्री जी सुदामा मेरे बाल सका है आप उनके घर सब धन्धाने और सुख वैबव के इतने साधन पहुंचा दीजिए कि वे मेरे ही समान सुख से रह सके हम दोन या ऐसा ही होगा मंत्री जाते है श्रीकृष्ण के चहरे पर प्रसन्यता का भाव है सुदामा का अपने गाउं में प्रवेश अब सुदामा को नई पता था कि श्रीकृष्ण जी उनके घर पहुंचने से पहले उनकी जोपड़ी के जगा पे महल बनवा देंगे और उनके घर में सब सुख सुविदाओं के साधन पहुंचा देंगे अपने गहों पहुंच कर अपना महल आप भूशन कीमती वस्त्र आदी देख कर सुदामा को अपने मित्र कृष्ण की दी हुई सांत्वना की याद आई सांत्वना यानि दिलासा देना जब सुदामा चले वहां से राजमहल से तो श्री कृष्ण ने उनकी पेट पर हाथ रख कर कंदे पर हाथ रख कर कहां कि मित्र जाओ सब ठीक हो जाएगा अमीर होने पर भी सुदामा कभी भी अपने मित्र की कृपा को नहीं बूले और सदा निर्धनों की सहायता करते रहे सुदामा और कृष्ण सच् मित्र थे तो देखा बच्चों आपने किस तरह से श्री कृष्ण जी ने सुदामा की मदद की उन्हें बिना बताए तो आशा करती हूं आपको यह पाट समझ में आग्या होगा धन्यवाद